आप सभी का स्वागत है मिंकीज किचिन में आज मैं ट्रेडिशनल पंजाबी छोली की रेसिपी शेयर कर रहे हूं मैंने इसे राद भर भिगो की रखा हैं पांच छे लोगों के लिए मैंने दो बाउल लिये थे और इसे अच्छी तर से धोके भिखो की रखा है अब इसे मैं कोकर में बोईल करूँगी मैं छोलो को अभी बोईल कर रहे हूं तो उसके लिए मैं फ्लेवर के लिए मैं उसमें पहले कटेवे बारिक प्याज और मेती लॉंग काली मिर्च काली इलाइची और डाल चीनी अब मैं इसमें इच्चमच नमक एड़ कर रहे हूं और जो मैंने सारे वसाले लिए थे थे थोड़े ही लेने हैं क्योंकि मेती जो है वो छोले के अंदर जब बोईल हो जाएगी तो यह ज्यादा गैस और वात की प्रॉब्लम नहीं करेगी इसलिए मैं मेती ले रही हूं औ और बाकी लॉंग, इलाइची, डालचीनी सभी के अपने गुंध हैं सभी को इसे में दाख रहे हूं थोड़ा ही लेना है और मैंने दो प्याज कट किये हैं और छोटे लिए हैं बारे कट किये हैं और पानी यह थोड़ा अजीब लग रहा हूँ तो प्याज को मैं छोलो के अंदर बॉइल करें वर्ट इसका फ्लेवर बहुत ही बहुत ही आच्छा आता है जो छोले थे छोले इतने हैं उससे थोड़ा उपर तक पानी लिया है जिससे कि यह अच्छी दर से बॉइल हो जाए अब इस जाए और यसे धिस那就 Jose Regierung मैने चने वोईल कर ले हैं अभी उसे तड़का मानने के लिए ने द्लिलियन्स लिये हैं उसमे इन लोलिया है हरी मिर्च उसे आप कैसे वी काट सकते हैं मैंने थोड़े लंगाते हैं अद्रक लसान और चना मसाला और मैने इमली इसे विगों के रख थी थोड़ी सी टमाटर टमाटर दो मैंने ग्राइंड किये हैं हां हींग सबसे पहले मैं तेल ठाले हैं दो चम्मच तकरीबन तेल डालेंगे जीरा एक स्पून थारी मीट किये हैं और उनकी पटने देंगे अथी तरह से सापने हम इसने फुरा नमक एड़ कर देंगे मैं आधा चमश लेड़ी हूं पहले मैंने बॉइल करतेवे चनों में नमक लिया है थोड़ा सा ये पट जाए टमाटर पिर हम लसन और अद्रिक का पेस्ट डालेंगे प्याज मैंने बॉइल कर लिये थी तो अब इसका जो चनों का पेस्ट आएगा बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही चटपटा आएगा इस टमाटर को मैंने अच्छी तरह से पकाया है अभी अब इसलिए मैं लसन दालूंगी एक चुमच लसन एक चुमच आतरख अब इससे अच्छी तरह से हम ठीक तो पकने देंगे जो सही अभी थोड़ा नीचे लग रहा है तो हम ब्रैंट की अबर जो रहता है तो तमाटर का बाकी जो मिक्सर में हम उसके थोड़ा पानी नाल के एक तर चते हैं उसमें पानी मेरी मिक्सर में बाकी रहे गया तो इसमें एक कर रही है अब इसके साथ में आदा चमच लाल मिर्च मसाले थोड़े दिरे दिरे डालने हैं क्योंकि जब यह लसन अर्दरक अच्छी तरह से पक जाएगा तभी हम मिर्च विगरा डालेंगे तो उसका थोड़ा प्लेवर अच्छा ताजा फ्रेश रहता है इसे दो मिट अच्छी तरह से घुमाई है लसन अर्दरक जो मैंने अभी मिक्स किया था वो अच्छी तरह से बुम गया है अब इसमें दो चमच जो मैंने इनली भीगोगते रखी थी वो डालेंगे अब अपने पेस्ट के अनुसार इनली डाल सकते हैं अब गये मसाला दो चमच जो जो चनो मसाला बोल सकते हैं अब इसे अची तरह से बूजने देगी अभी तो मेट अची तरह से और मिक्स करना है और इसमें हम और आइड कर सकते हैं कसूरी मेती कसूरी मेती इसमें मैं आइड कर रही है एक चमच थोड़ा इसका प्लेम का मुखिया थोड़ी थोड़ी मसाला अची तरह से बूच गया है अभी तो मैं इसमें बॉइल किये ले चने लिक्स करूंगी तो यह देखिए प्याज के साथी करना है इसका थोड़ा फ्लेम उच्चा कर देंगे इसका पानी जो बॉइल किया हुआ हमने साथ में उससे बाद में लेंगे पैने हम इसे चनो को ले लेंगे इसे निट स्परेंगे इसे पांच मीट तक हम ऐसे वाइल करेंगे और उसे थोड़ी दिर के लिए ढपके रखा देंगे जितना अच्छी तरह से हम इसे मसालों की सार बून लेंगे दुबारा से उतना ही इसका जो फ्लेवर है हमने गरम घड़े मसाले जो डाले थे वह सब मिक्स हो जाएंगे इसमें मैं लास्ट में काली मिर्च एड़ कर रहे हैं जो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा देगी अभी मैंने काली मिर्च एड़ की थी अब मैं इसे ढखने से पहले जो इसका हम रस बनाएंगे तरी रखेंगे जितनी करी रखनी है तो उसके लिए मैंने वह बॉयल पान दिया है अब इसे मैं धर्ब दूंगे है अब देखिए है अब देखिए है अच्छी तर से मसाल मिक्स हो गया है और रसे वाला छो लें देखिए अभी रेड़ी हो गए अच्छी तर से मिक्स हो गया है अब इसे मैं बावल में लेंगी यह जो मेरे लंबी हरी मिर्च जो है लंबी काटी थी वो जो मुँमें आती है खाते वद बहुत ही टेस्ट लगती है छोले अच्छी तरह से रेड़ी कर लिये हैं मैंने अब इसे हम कार्णिश करेंगे हरा धनिया और पुदीना नेंबू खाते वक्त आप सर्व कर सकते हैं और प्याज पंजाबी छोले आप भी ट्राइए कीजिए मन से बनाईए प्यार से खिलाईए थैंकी सो मच बोले प्याज़ आप प्याज़गे अप्याजर हैं अबड़ प्या ने रिर रहा हैं लोले अगुए कीजिए दो रिंगे हैं जादी ऊत्राइए कीजिए अव